I'm Neha and welcome back to my channel. I am here with a new topic, so let's begin. तो आज का हमारा टॉपिक है इनपुट Integrationist Theories और इस थ्योरी को social interaction theory के नाम से भी जानते हैं। ये है Language Acquisition की थ्योरीज, जिसमें हम सबसे पहले पढ़ चुके हैं बिहेवियरिस्ट थ्योरी, फिर इनेटनेस थ्योरी और cognitive theory. Now we come on discuss on this video input और Integrationist theory. ये थ्योरी जो थी वो कॉग्निटिव थ्योरी के थ्रू ही आई थी। जैसा कि मैंने पहले बताया था कि पहले कुछ थ्योरीज डेवलप होती हैं, फिर उसमें कुछ चीज़ें ऐड ऑन करके उस, उस चीज़, उस स्टडी को आगे बढ़ाया जाता है। तो इसी तरीके से ये थ्योरी भी कॉग्निटिव थ्योरी के थ्रू आई थी। और language behaviour जो थे उसको किस तरीके से बच्चे इन गेन करते हैं ये बताया गया। तो जेरम, Jerome Bruner ने इस थ्योरी को दिया था 1966 एंड 68 में। इन्होंने बताया कि जो बच्चे होते हैं वो बेसिकली जो उनका language होता है वो इनपुट होता है children receive from their care givers. वो अपने पेरेंट्स के थ्रू जो उनकी केयर करते हैं उनके थ्रू language को गेन करते हैं। Language जो होती है वो एग्जिस्ट करती है पर्पज़ ऑफ कम्युनिकेशन, और बच्चे जो हैं वो लोगों से इंटरेक्ट करके, बहुत सारे लोगों से इंटरेक्ट करके जो कम्युनिकेशन जिनसे होता है वो उसके कॉन्टेक्स्ट से सीखते हैं किसी पर्पस के लिए। तो जो Bruner थे उन्होंने बिहेवियरिस्ट के लिए जो talking to children, adults when talking to, to children is specially adopted to support the acquisition process. मतलब कि जब adults जो होते हैं, जो बच्चों के केयर टेकर्स होते हैं या फिर जो उनके रिलेटिव्स या जान पहचान वाले होते हैं, जब वो बच्चों से बात करते हैं तो ये जो प्रोसेस होता है ये बच्चे क्या करते हैं वो एक्विजिशन प्रोसेस कहलाता है और उसी से बच्चे अडॉप्ट करते हैं। इस प्रोसेस को Bruner ने बताया कि ये प्रोसेस जो है वो child-directed speech और CDS है। इसको अच्छे से याद करिएगा आप, child direct speech in short CDS means कि जो बच्चे हैं वो डायरेक्टली बात से करने से language को सीखते हैं। और ये जो सपोर्ट करता है यही बच्चों के लर्निंग को सपोर्ट करता है, यही डिस्क्राइब करता है, एक जाल सा बनाता है language का जिससे बच्चे बोलना सीखते हैं। Bruner ने और एक चीज़ बताई और एक टर्म बनाया, Language Acquisition Support System.
इसको इन शॉर्ट में एल ए डबल एस बोला जाता है, जो बेसिकली रिस्पॉन्स दिया था इन्होंने जो चॉम्स्की के LAD means language acquisition device जो चॉम्स्की ने दी, दी थी, जो प्रीवियस वीडियो में हम डिस्कस कर चुके हैं इननेटनेस थ्योरी में। उसी के उसी के रिस्पॉन्स में Bruner ने Language Acquisition Support System को क्रिएट किया। चॉम्स्की ने क्या बताया था कि जो हमारे ब्रेन में कुछ बायोला बायोलॉजिकल टर्म्स होते हैं जिसके थ्रू न्यूरल सर्किट्स के थ्रू थ्रू language क्रिएट होती है, हमारे ब्रेन में इंफॉर्मेशन जाती है, लैंग्वेजेस उसके थ्रू बच्चे सीखते हैं। और Language Acquisition Support System, जैसा कि यहाँ बताया कि एक जाल होता है जो बच्चे जिससे सीखते हैं, वो एक एक्विजिशन का प्रोसेस होता है, उससे बच्चे अडॉप्ट करते हैं जो अडल्ट बोलते हैं, यही Language Acquisition सपोर्ट है। और ये जो स्ट्रक्चर है बातचीत करने का बच्चों की language का, ये डेवलप होता है through games and non verbal communication. Games के थ्रू ये कम्युनिकेशन बढ़ता है, जब बच्चों के साथ आप खेलते हैं, बात करते हैं, तो उससे language जो होती है वो इंक्रीज़ होती है, डेवलप होती है। और second non verbal communication means कि किसी भी पिक्चर्स को, किसी भी डायग्राम को दिखा दिया जाता है और बच्चे क्या करते हैं, बहुत खुशी से उसको बोलते हैं। जैसे जब बच्चे स्टार्टिंग में वर्ड्स को सीख रहे होते हैं तो अगर काऊ दिख जाती है तो क्या करते हैं बच्चे, काऊ काऊ बोलना शुरू कर देते हैं। और एप्पल दिख जाता है तो एप्पल बच्चे बोलना शुरू कर देते हैं। तो ये non-verbal कम्युनिकेशन होता है, खुद भी देख के बोलते हैं और अगर आप उनके साथ कोई गेम खेल रहे हैं तो फिर अगर दिखाते हैं तो उसमें भी बच्चे क्या बोलते हैं, बहुत एक्साइटेड होके उन वर्ड्स को बोलते हैं, प्रोनाउंस करते हैं, क्योंकि वो उनका स्टार्टिंग का स्टेज होता है और वो उनके लिए हर एक चीज़, हर एक वर्ड, ये पूरी जो दुनिया होती है ना, वो सब नया होता है। तो वो हर एक सिचुएशन के लिए, आ, हर एक मोमेंट में एक्साइटेड होते हैं। रियल लाइफ में सबको भी ऐसा ही करना चाहिए। एक बात और बताई कि जो बच्चे होते हैं वो सेंटेंसेस को सुनते नहीं हैं अकेले, बल्कि वो किसी कॉन्टेक्स्ट में, किसी पर्पस के लिए उस चीज़, उस सेंटेंस को सुनते हैं कि हमें कैसे बोलना है आगे। जैसे एप्पल, एप्पल को वो किसी वर्ड के कॉन्टेक्स्ट में नहीं सुनते हैं कि वो जानना चाहते हैं कि हाँ ये वर्ड ऐसे बोला जाता है, वो कोशिश करते हैं बोलने की, जिससे उनकी language और वोकैब जो होती है वो डेवलप होती हैं। तो बहुत सारे मॉडल्स अज्यूम किए गए Language Acquisition के कि बच्चे किस तरीके से सेंटेंसेस को इनपुट करते हैं और रिप्रेजेंट करते हैं उस मीनिंग को जो सेंटेंसेस उन, उन्होंने गेन किया है।
या जो सुना है। और इसी कॉन्टेक्स्ट से बच्चे जो क्या करते हैं, नॉलेज गेन करते हैं उस मीनिंगफुल वर्ड्स के लिए। के लिमिटेशंस भी थी इसमें। जो चॉम्स्की थे उन्होंने करेक्ट यूज़फुल बताया इस थ्योरी का। उन्होंने बोला कि जो Bruner ने अपनी थ्योरीज के यूज़ यूजेस बताए हैं वो आ, सही नहीं है, कुछ उसमें ऐड ऑन करके इन्होंने चॉम्स्की ने बताया कि हाँ बच्चे जो होते हैं वो इंटरेक्शन के थ्रू जल्दी सीखते हैं लैंग्वेजेस को या किसी भी चीज़ को। हालांकि जैसे बच्चे ऑलरेडी जैसे जिस कल्चर में वो पैदा होते हैं उस कल्चर में स्टेज बाय स्टेज जिस तरीके से पास होते हैं वो उस कल्चर के थ्रू, स्टेजेस के थ्रू, उसी तरह से Language Acquisition भी उस स्टेजेस के थ्रू पास होता है। और हम देखते हैं कि कुछ कुछ ऐसे adults होते हैं जो बच्चों से कल्चरल बातचीत के लिए स्पेशल तरीके को नहीं यूज़ करते हैं, special ways of talking to children नहीं यूज़ करते हैं। तो child-directed speech जो CDS Bruner ने बताया है वो सिर्फ यूज़फुल हो सकता है, नॉट बी एसेंशियल। तो ये इन चॉम्स्की ने भी इनके जो थ्योरी थी Bruner की उसको क्रिटिसाइज़ किया। तो आई होप ये टॉपिक क्लियर हो गया हो और ये थ्योरीज भी कंप्लीट हो गई है। अब नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, सीखते रहिए, मेरी वीडियोस को देखते रहिए। Thanks for watching.